Welcome student, welcome to our YouTube channel technical math Guruji. इससे पहले हमने आपको महाराष्ट्र स्टेट बोर्ड ने जो मैथमेटिक्स का जो सिलेबस टेंथ का, एट्थ का और नाइन्थ का कम किया था, वो वीडियोज़ आपको भेजे गए हैं। अब हम science and technology part one का देख रहे हैं, क्योंकि इसमें जो सिलेबस 25 परसेंट रिड्यूस किया गया है, ये अगर जो है पेज वाइज है तो अगर हम दोनों भी पार्ट वन और पार्ट टू लेते हैं तो बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा। इस वजह से हम पहले पार्ट वन का वीडियो बना रहे हैं, तो उसके बाद पार्ट टू का बनाएंगे। तो इस वीडियो को अगर आप पूरा देख लेते हैं तो आपके जितने भी कॉन्सेप्ट्स हैं, जितने भी प्रॉब्लम्स हैं, सब दूर हो जाएंगे। इस वजह से आप इस वीडियो को पूरा देखें। तो चलिए पीडीएफ बुक के ज़रिए हम देखते हैं। तो सब में पहले आप आ जाइए पेज नंबर वन पर। देखिए पेज नंबर वन पर यूज़ ऑफ आईसीटी इतना ही पोर्शन रिड्यूस किया गया है जिसको हमने येलो कलर से हाईलाइट किया है। चलिए पेज नंबर टू पर ये जो है इंट्रोडक्शन ऑफ साइंटिस्ट, ये जितने भी इंट्रोडक्शन ऑफ साइंटिस्ट है वो रिड्यूस किए गए हैं। फिर उसके बाद यहाँ पर देख रहे हैं circular motion and centripetal force और उसके नीचे ट्राई दिस, ये वाला पोर्शन जो हमने अंडरलाइन किया, यानी कि पेज टू पूरा का पूरा रिड्यूस हो चुका है। चलिए देखते हैं, आपके लिए गुड न्यूज़ है बच्चों ये। चलिए अब यहाँ पर आगे बढ़ते हैं पेज नंबर थ्री पर। पेज नंबर थ्री पर कुछ भी रिड्यूस नहीं हुआ है, कुछ भी कम नहीं हुआ है। पेज नंबर फोर पर आ जाइए अब, एन इंट्रोडक्शन टू साइंटिस्ट, ये वाला पार्ट रिड्यूस हो गया है, आप भी अंडरलाइन कर लीजिए, टिक आउट कर लीजिए अपने बुक के अंदर। पेज नंबर फोर के बाद अब आ जाइए पेज नंबर फाइव पर। पेज नंबर फाइव पर आपको यहाँ पर यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन, ये यहाँ से लेकर ये ये वाला पार्ट तक, लॉ ऑफ ग्रेविटेशन तक, यहाँ तक का पार्ट रिड्यूस किया गया है। तो उसके बाद पेज नंबर फाइव पर सब में नीचे यूज़ योर ब्रेन पावर, ठीक है, तो ये रिड्यूस किया गया है। अब उसके बाद आ जाएंगे इस तरीके से चैप्टर, यहाँ पर पेज नंबर सिक्स पर यूज़ योर ब्रेन और डू यू नो, ये वाला पोर्शन रिड्यूस किया गया है। और उसके बाद यहाँ तक का पोर्शन पेज नंबर सेवन पर आ गया है वो, यानी कि एन होल्ड एंड एग्जीबिशन यहाँ तक है। फिर उसके बाद चलिए पेज नंबर सेवन के बाद आ जाइए पेज नंबर एट पर, कुछ भी रिड्यूस नहीं किया गया है। पेज नंबर नाइन पर देखिए मास एंड वेट, तो यहाँ से स्टार्ट किया मास एंड वेट और अट्रैक्ट द ऑब्जेक्ट, यहाँ तक आप अंडरलाइन कर लीजिए। फिर उसके बाद नीचे ये जो वाला बॉक्स है, ये वाला बॉक्स जो है आपके सिलेबस से निकाल दिया गया है, इसको आपको पढ़ना नहीं है और एग्जामिनेशन में भी इसके ऊपर क्वेश्चन आने वाला नहीं है। पेज नंबर नौ के बाद अब आ जाइए पेज नंबर दस पर। देखिए do you know gravitational wave, ये वाला टेबल रिड्यूस हो गया है।
इसके ऊपर भी क्वेश्चंस आते हैं बच्चों, लेकिन अब ये 2020-21 में नहीं आएंगे। पेज नंबर 11 पर भी जो डू यू नो है ये वाला पोर्शन डिलीट हो गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। पेज नंबर 12 पर कुछ भी रिड्यूस नहीं हुआ है और उसके बाद पेज नंबर 13 पर कुछ भी रिड्यूस नहीं हुआ है। अब आ जाइए पेज नंबर 14 पर। पेज नंबर 14 पर डू यू नो वाला ये जो टेबल है ये रिड्यूस हो गया है। पेज नंबर 15 पर आ जाइए। पेज नंबर 15 पर कुछ भी रिड्यूस नहीं हुआ है। चलिए पेज नंबर 16 पर आप देखेंगे ये जो टेबल है ये टेबल के अंदर जो सेकंड रो और थर्ड रो ये रिड्यूस की गई है। चलिए उसके बाद जो है do you know, page number 17 पर डू यू नो और लॉ ऑफ ऑक्टेव ये रिड्यूस हो गया है। लॉ ऑफ ऑक्टेव का ये जो पूरा टेबल है ये रिड्यूस हो गया है। पेज नंबर 17 के बाद अब आ जाइए पेज नंबर 18 पर। देखिए इंट्रोडक्शन ऑफ साइंटिस्ट, अब हमें साइंटिस्ट नहीं पढ़ने हैं सिलेबस के अंदर तो ये रिड्यूस हो गया है। पेज नंबर 18 के बाद आ जाइए पेज नंबर 19 पर यूज़ योर ब्रेन, तो यहाँ पर ब्रेन का यूज़ नहीं करना है, इस वजह से ये रिड्यूस हो गया है। चलिए यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। पेज नंबर 20 पर कुछ भी रिड्यूस नहीं हुआ है। अब पेज नंबर 21 पर देखिए position of elements in the periodic element, ये वाला टेबल रिड्यूस हो गया है। चलिए पेज नंबर 22 के बाद ग्रुप्स एंड इलेक्ट्रॉन कॉन्फ़िगरेशन में, सॉरी यहाँ पर can you tell, can you tell में 1 2 3 4 ये 4 पॉइंट्स जो है रिड्यूस हो गए हैं। फिर उसके बाद पेज नंबर 22 पर ही डू यू नो वाला रिड्यूस हो गया है, जिसको हमने येलो कलर से हाईलाइट किया है। बच्चों अगर आप हमारा वीडियो देखते हैं तो दूसरे किसी वीडियो आपको देखने की ज़रूरत नहीं है। फिर आ जाएंगे पेज नंबर 23 पर, फिर कैन यू टेल ये वाला पार्ट 1 2 3 ये 3 पॉइंट्स रिड्यूस हो चुके हैं। अब आ जाइए फिर पेज नंबर 24 पर कैन यू रिकॉल, ये वाला जो है 1 2 3 3 पॉइंट्स यहाँ पर कम किए जा चुके हैं आपके सिलेबस से। आपको ये अलग से पढ़ना है लेकिन एग्जाम में नहीं आएंगे, एक्स्ट्रा नॉलेज के लिए आप पढ़ लेंगे। चलो पेज नंबर 25 पर कुछ भी रिड्यूस नहीं हुआ है। अब आ जाएंगे पेज नंबर 26 भी एज इट इज़ है, कुछ भी रिड्यूस नहीं हुआ है। पेज नंबर 27 पर देखिए सब में नीचे इंटरनेट माय फ्रेंड और collect the information and mail it, ये वाले जो दो हैं और ये वाला हिस्सा जो है रिड्यूस हो गया है। चलिए पेज नंबर 28 पर do you know, do you know वाला पार्ट, फिर उसके बाद पेज नंबर 29 पर आ जाइए। पेज नंबर 29 पर कुछ भी रिड्यूस नहीं हुआ है। अब आ जाएंगे chapter number 3 chemical reaction and equation के अंदर कैन यू रिकॉल ये वाला पार्ट और उसके नीचे का टे-, टेबल जो है ये identify physical and chemical changes, ये वाला टेबल नीचे का रिड्यूस हो गया है। पेज नंबर 30 के बाद आ जाइए नेक्स्ट पेज पर 31 पर थर्टी वन पर जो फाइंड आउट है, ये फाइंड आउट यहाँ तक जो हमने येलो कलर से हाईलाइट किया है, ये रिड्यूस हो गया है। फिर उसके बाद आ जाइए पेज नंबर थर्टी टू पर। पेज नंबर थर्टी टू पर कुछ भी रिड्यूस नहीं हुआ है। पेज नंबर थर्टी थ्री पर ट्राई दिस, ये जो है वाला जो है पोर्शन रिड्यूस हो गया है। फिर उसके बाद थर्टी थ्री पर सब में नीचे डू you know और फाइंड आउट, ये कट कर दीजिए। फिर इसके बाद आते हैं पेज नंबर थर्टी फोर पर कुछ भी रिड्यूस नहीं हुआ है। थर्टी फाइव पर, पेज नंबर थर्टी फाइव पर यूज़ योर ब्रेन ये वाला और ट्राई दिस सब में नीचे वाला पोर्शन ये रिड्यूस हो गया है। चलिए थर्टी फाइव के बाद आ जाएंगे पेज नंबर थर्टी सिक्स पर, देखिए यूज़ योर ब्रेन के तीन पॉइंट्स और ट्राई दिस वाला सब में नीचे तक ये वाला पोर्शन रिड्यूस हो गया है, तो आप भी रिड्यूस कर दीजिए। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। फिर उसके बाद आ जाएंगे पेज नंबर थर्टी सेवन पर, ज़्यादा कुछ नहीं, कैन यू रिकॉल ये वाला पोर्शन रिड्यूस हो गया है। ज़्यादातर ऐसे ही पोर्शन यहाँ पर रिड्यूस हैं। Can you recall, try this, do you know, try this. देखें यहाँ पर पेज नंबर थर्टी नाइन पर ट्राई दिस इतना पोर्शन और उसके बाद यूज़ योर ब्रेन वाला और फिर यहाँ पर कैन यू रिकॉल इतना पार्ट तकरीबन जो है एटी परसेंट पेज यहाँ पर रिड्यूस हो चुका है। थर्टी नाइन के बाद आ जाइए पेज नंबर फोर्टी पर कुछ भी रिड्यूस नहीं हुआ है। चलिए पेज नंबर फोर्टी वन पर आप देख रहे हैं do you know, do you know वाला पोर्शन, ये जो बॉक्स है ये बॉक्स रिड्यूस हो गया है, डू यू नो। चलिए उसके बाद पेज नंबर फोर्टी टू पर डू यू नो वाला पोर्शन और यूज़ योर ब्रेन पावर, ये दो पॉइंट यहाँ पर रिड्यूस हो चुके हैं। पेज नंबर फोर्टी टू के बाद आ जाइए फोर्टी थ्री पर कैन यू टेल, यहाँ तक का इस पोर्शन और जो है उसके बाद सब में नीचे फोर्टी थ्री पर डू यू नो वाला पार्ट ये रिड्यूस हो गया है। फिर उसके बाद फोर्टी थ्री के बाद आ जाते हैं हम फोर्टी फोर पर, सब में नीचे के दो लाइन फाइंड आउट के। फिर उसके बाद यहाँ पर फोर्टी फाइव एज इट इज़ है। फिर उसके बाद फोर्टी सिक्स पर जो एक प्रोजेक्ट है सब में नीचे ये रिड्यूस हो गया है, ये निकाल दिया गया सिलेबस से। फोर्टी सिक्स के बाद चलो चौथे चैप्टर पे आते हैं, इफेक्ट ऑफ इलेक्ट्रिक करंट, इसमें कैन यू रिकॉल वाला और फिर ऑब्जर्व एंड डिस्कस और ये फिगर, ये रिड्यूस हो चुके हैं। पेज नंबर फोर्टी सेवन के बाद आ जाइए पेज नंबर फोर्टी एट पर थिंक अबाउट इट, ये वाला पोर्शन रिड्यूस हो गया है। चलिए उसके बाद फोर्टी एट के बाद फोर्टी नाइन ऑलवेज रिमेंबर के जो ये टेबल है ये रिड्यूस हो गया है, ये बॉक्स। फिर फाइंड आउट वाला बॉक्स ये रिड्यूस हो गया है, यहाँ पर आप देख रहे हैं। फोर्टी नाइन के बाद आ जाइए पेज नंबर फिफ्टी पर do you know, do you know वाला पोर्शन रिड्यूस हुआ है। चलिए पेज नंबर फिफ्टी के बाद जो है यहाँ पर थोड़ा सा कन्फ्यूजन है, यहाँ पर दो एग्जांपल दिए, example one, example number two और example number three, example number four. यहाँ पर ये चार एग्जाम्पल में से कोई दो रिड्यूस हो गए हैं, लेकिन वहाँ पर कुछ तो पेज नंबर गलत हुआ है। तो आप फ़िलहाल जो है example number three, example number four जो है आप टिक कर लीजिए और बाद में हम बताएंगे कि क्या होगा। और उसके बाद जो है आते हैं पेज नंबर 52 पर। 52 पर देखिए ये हैंस क्रिस्टन, ये साइंटिस्ट, ये इतना वाला पार्ट रिड्यूस हो गया है। फिर उसके बाद 52 पर ही ऑलवेज रिमेंबर वाला पार्ट रिड्यूस हो गया है। फिर उसके बाद आ जाएंगे page number 53, as it is है। 53 के बाद जो है 54 पर भी कुछ भी रिड्यूस नहीं हुआ है। फिर 55 पर भी कुछ भी रिड्यूस नहीं हो गया है। फिर 56 पर भी कुछ भी रिड्यूस नहीं हुआ है। चलो 57 पर आ जाएंगे तो ये गैल्वेनोमीटर वाला पार्ट जो है ये रिड्यूस हो गया है 57 पर। और उसके बाद आ जाएंगे 58 पर। देखो साइंटिस्ट के बारे में जो है इंट्रोडक्शन टू साइंटिस्ट, ये वाला माइकल फैराडे वाला पार्ट रिड्यूस हो गया है। फिर उसके बाद 58 के बाद आ जाएंगे 59 पर, तो आप देख रहे हैं alternate current AC and DC, यहाँ पर ये वाला पोर्शन और ये फिगर ये डिलीट हो गई है यहाँ तक। यहाँ से शुरू करना है आपको सो फार वी हैव से लेकर जो है यूजिंग द इलेक्ट्रिसिटी तक ये वाला पार्ट आपको डिलीट कर देना है, मतलब अंडरलाइन करना है कि रिड्यूस हो गया है। उसके बाद जो है पेज नंबर 60 पर what will be required to make a DC generator, ये वाला पोर्शन आप रिड्यूस कर दीजिए। चलिए पेज नंबर 60 के बाद आ जाते हैं पेज नंबर 61 पर कुछ भी रिड्यूस नहीं हुआ है। पेज नंबर 62 पर देखिए ट्राई दिस वाला पार्ट रिड्यूस हो गया है। 62 के बाद आ जाइए 63 पर, 63 पर कुछ भी रिड्यूस नहीं करना है, कुछ भी कम नहीं करना है। 63 के बाद आ जाएंगे 64 पर, यहाँ पर भी कुछ भी कम नहीं किया गया है। 64 के बाद आ जाइए आप 65 पर, कुछ भी कम नहीं हुआ है। फिर उसके बाद आ जाइए 66 भी एज इट इज़ है। फिर 67 पर देखिए इंट्रोडक्शन टू साइंटिस्ट, 67 पर जेम्स प्रेस्कॉट, ये वाला पोर्शन जो है आप अंडरलाइन कर दीजिए। फिर उसके बाद 68 एज इट इज़ है, कुछ भी रिड्यूस नहीं करना है। फिर 69 के ऊपर आईसीटी, ये वाला टेबल रिड्यूस कर दीजिए, कम कर दीजिए, निकाल दीजिए। फिर उसके बाद पेज नंबर 70 पर एग्जांपल नंबर 3 ये रिड्यूस हो गया है। फिर उसके बाद पे, पेज नंबर 71 पर भी वो एग्जांपल है, वहाँ तक कि आप जो है अंडरलाइन कर दीजिए 71 पर। फिर उसके बाद आ जाइए 72 पर, यहाँ पर देखिए 72 पर इधर वाला जो है point B and point C, जो ये दो प्रॉब्लम्स हैं ये रिड्यूस हो गए हैं।
अब उसके बाद जो है नेक्स्ट चैप्टर पे आते हैं, chapter number six, refraction of light. Refraction of light के ऊपर देखते हैं क्या रिड्यूस होता है। Seventy three, page number seventy three पर कुछ भी रिड्यूस नहीं हुआ है। पेज नंबर सेवेंटी फोर भी एज इट इज़ है, कुछ रिड्यूस नहीं किया गया है। पेज नंबर सेवेंटी फाइव भी एज इट इज़ है। पेज नंबर सेवेंटी सिक्स के ऊपर कैन यू टेल ये वाला पार्ट रिड्यूस हो गया है। फिर सेवेंटी सिक्स के बाद आ जाइए सेवेंटी सेवन पर, यूज़ योर ब्रेन, ये वाला पार्ट यूज़ योर ब्रेन वाला पार्ट रिड्यूस हो गया है। फिर उसके बाद आ जाएंगे सेवेंटी एट पर कुछ भी रिड्यूस नहीं हुआ है। सेवेंटी नाइन भी एज इट इज़ है, रिड्यूस नहीं हुआ है। फिर उसके बाद पेज नंबर एटी कुछ रिड्यूस नहीं हुआ है। पेज नंबर एटी यहाँ से जो है लेंसेज ये चैप्टर स्टार्ट हो रहा है। फिर उसके बाद जो है पेज नंबर एटी वन भी एज इट इज़ है, कुछ भी रिड्यूस नहीं हुआ। चलिए पेज नंबर एटी टू पर ट्राई दिस, ये वाला जो पोर्शन है ये डिलीट हो गया है। एटी टू के बाद अब आ जाइए पेज नंबर एटी फोर पर, तो हमने बताया एटी थ्री पर भी कुछ भी रिड्यूस नहीं हुआ है और पेज नंबर एटी फोर पे कुछ भी रिड्यूस नहीं हुआ है। देखिए स्टूडेंट वीडियो को पूरा देखिए तो आपको जो है बिल्कुल समझ में आएगा। पेज नंबर एटी फाइव पर भी कुछ भी रिड्यूस नहीं हुआ है। Page number eighty six as it is कुछ भी रिड्यूस नहीं हुआ है। एटी सेवन पर देखिए डू यू नो, ज़्यादातर ये डू यू नो वाले जो है जितने भी बॉक्सेस हैं ये रिड्यूस हो चुके हैं आपके सिलेबस में। ऐसा नहीं है कि इसके ऊपर क्वेश्चन नहीं आते, क्वेश्चन आते हैं और आपको एक राहत मिली है। एटी सेवन के बाद पेज नंबर एटी एट पर कुछ भी रिड्यूस नहीं हुआ है। पेज नंबर एटी नाइन पर आ जाइए, नो रिडक्शन। फिर उसके बाद पेज नंबर एटी पर ये जो टेलीस्कोप है, ये सॉरी पेज नंबर नाइन्टी पर टेलीस्कोप है, ये रिड्यूस हो गया है और वो नीचे तक भी है, पेज नंबर नाइन्टी वन पर भी है और फिगर को भी आप कट कर दीजिए। और नेट नाइन्टी वन के बाद आ जाइए आप नेक्स्ट पेज पे नाइन्टी टू पर, एज इट इज़ कुछ भी रिड्यूस नहीं हुआ है। अब उसके बाद यहाँ पर मेटलर्जी, फिर इसके बाद यहाँ पर आप देख रहे हैं physical properties of metal, physical properties of matter, ये फिजिकल प्रॉपर्टीज़ ऑफ मेटल्स ये यहाँ से लेकर तो यहाँ तक कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी यानी कि मेटल एग्जिस्ट मेनली से लेकर कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी तक यहाँ तक का पार्ट रिड्यूस हो गया है नाइन्टी थ्री पर। फिर नाइन्टी फोर पर डू यू नो वाला पार्ट रिड्यूस हो गया है। फिर उसके बाद जो है यहाँ पर देखिए हम तीन वर्ड है लीड, कॉपर और सोडियम। यहाँ पर जब एक्सपेरिमेंट करेंगे तो कॉपर, लीड और सोडियम यानी कि ये तीनों मेटल से आपको जो है एक्सपेरिमेंट नहीं करना है। फिर उसके बाद पेज नंबर नाइन्टी फाइव पर आ जाइए। पेज नंबर नाइन्टी फाइव पर ये सोडियम वाला जो है ये वाला पार्ट जो है रिड्यूस हो गया है। फिर उसके बाद नाइन्टी फाइव के बाद आ जाइए पेज नंबर नाइन्टी सिक्स पर ट्राई दिस और उसका प्रोसीजर और ये फिगर रिड्यूस हो चुके हैं। नाइन्टी सिक्स के बाद आ जाइए नाइन्टी सेवन पर chemical properties of non metal, इतना वाला पार्ट रिड्यूस कर दीजिए। फिर उसके बाद आइए पेज नंबर 98 पर कुछ भी रिड्यूस नहीं हुआ है। 98 के बाद आ जाइए पेज नंबर 99 पर, नो रिडक्शन, कुछ भी रिड्यूस नहीं हुआ है। फिर उसके बाद 100 पर भी कुछ भी रिड्यूस नहीं हुआ है। 100 के बाद 101, 101 कुछ भी रिड्यूस नहीं हुआ, नो रिडक्शन। अब उसके बाद 102 के ऊपर डू you know वाला पार्ट रिड्यूस कर दीजिए, कम कर दीजिए। 102 के बाद 102 के बाद 103 पर कुछ भी रिड्यूस नहीं हुआ है। फिर 104 पर भी कुछ भी रिड्यूस नहीं हुआ है। 105 के ऊपर डू you know और ये फिगर्स ये आप कट कर दीजिए। फिर उसके बाद 105 के बाद आ जाइए 106 पर, कोई रिड्यूस नहीं है। फिर 107 पर भी कोई रिड्यूस नहीं है। फिर 108 पर डू you know और कलेक्ट इन्फॉर्मेशन, ये दो पार्ट रिड्यूस कर दीजिए। 108 के बाद आ जाइए पेज नंबर 109 पर। 109 पर नो रिडक्शन, कुछ भी कम नहीं किया है, कोई कमी नहीं हुई है। अब आ जाइए पेज नंबर 110 पर, कार्बन कंपाउंड ये चैप्टर शुरू होता है। कैन यू रिकॉल वाला पार्ट रिड्यूस कर दीजिए। फिर उसके बाद जो है कैन यू टेल वाला पार्ट, ठीक है, ये भी आप रिड्यूस कर दीजिए 110 पर। और पेज नंबर 111 पर कुछ भी रिड्यूस नहीं हुआ है। फिर पेज नंबर 112 पर, 112 पर डू you know वाला पार्ट रिड्यूस हो गया है। फिर उसके बाद 113 पर कोई रिडक्शन नहीं है। 114 एज इट इज़ कोई रिडक्शन नहीं है। 115 पर भी कोई रिडक्शन नहीं है। 116 पर डू you know वाला पार्ट रिड्यूस हो गया है। फिर उसके बाद पेज नंबर 117 पर आ जाइए, कुछ रिड्यूस नहीं हुआ है, कुछ कम नहीं हुआ है। और फिर पेज नंबर 118 पर भी कोई रिडक्शन नहीं है। पेज नंबर 119 पर भी कोई रिडक्शन नहीं है। 120 पर भी कोई रिडक्शन नहीं है। 121 पर भी रिडक्शन नहीं है। तकरीबन चैप्टर ये एज इट इज़ ही है। 122 पर भी कोई रिडक्शन नहीं है। 123 पर भी कोई रिडक्शन नहीं है। 124 पर भी कोई रिडक्शन नहीं है। 125 पर भी कोई रिडक्शन नहीं है। 126 पर भी कोई रिडक्शन नहीं है। अब आ जाइए 127 पर, डू you know वाला पार्ट ये रिड्यूस हो चुका है। 127 के बाद आ जाइए आप 128 पर, science अल्कोहल अफ्यूल ये वाला पार्ट रिड्यूस हो चुका है। फिर उसके बाद 129 पर कोई रिडक्शन नहीं है। पेज 130 पर भी कोई रिडक्शन नहीं है। अब आ जाइए पेज नंबर 131 पर, मैक्रो मॉलिक्यूल एंड पॉलीमर्स, यहाँ से लेकर तो लास्ट तक, लार्ज स्केल तक ये वाला पार्ट आप अंडरलाइन कर दीजिए, रिड्यूस हो चुका है। फिर उसके बाद आ जाइए 132 पर, ये जो टेबल है फिर उसके नीचे का पार्ट है, ये तकरीबन पेज रिड्यूस है, लेकिन ऊपर वाला जो है ये आपको पॉलीमराइजेशन ये पढ़ना है। फिर उसके बाद 132 के बाद 133 पर यहाँ पर ये टेबल आप कट कर दीजिए, यूज़ योर ब्रेन कट कर दीजिए और उसका नीचे वाला पार्ट ये कट कर दीजिए। फिर उसके बाद आ जाइए पेज नंबर 135 पर 135 पर डू you know वाला, कैन यू रिकॉल वाला, कैन यू टेल वाला पार्ट ये रिड्यूस कर दीजिए। चलिए 135 के बाद आ जाइए 136 पर यूज़ ऑफ आईसीटी ये रिड्यूस कर दीजिए। 136 के बाद जो है आप आ जाइए 138 एज इट इज़ रहेगा। 139 पर देखिए डू you know वाला पार्ट और ये solve examples, example number one, example number two, ये दोनों रिड्यूस हो गए हैं। 139 के बाद आ जाइए 140 पर, कोई रिडक्शन नहीं है। फिर उसके बाद आ जाइए डू you know पर, 141 पर डू you know, ये वाला पार्ट रिड्यूस कर दीजिए। फिर उसके बाद देखिए यहाँ पर साइंटिस्ट के बारे में है पेज नंबर 142 पर, ये तीनों साइंटिस्ट के बारे में जो मान इंफॉर्मेशन है इसको रिड्यूस कर दीजिए। फिर उसके बाद आ जाइए 143 पर इंट्रोडक्शन ऑफ साइंटिस्ट, ये भी आप रिड्यूस कर दीजिए। इस तरीके से इतना पोर्शन जो है स्टेट बोर्ड की तरफ से रिड्यूस हुआ है। उम्मीद करते हैं कि जो है हमारी कोशिश आपको पसंद आई होगी। बहुत मेहनत करके हमने ये वीडियो बनाया है। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और एंड तक आपने वीडियो देखा इसके लिए बहुत बहुत thank you, thank you very much.